दोस्तों अगर आप Bihar board से इंटर में एडमिशन लेना चाहते हैं 2024 से 26 सेशन के लिए, तो जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि एलेवेंथ में एडमिशन का जो Last Date है वो आज 20 अप्रैल 2024 तक ही रखा गया है। मतलब कि आज तक अगर आप लोग ऑनलाइन अप्लाई नहीं करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों का एडमिशन नहीं हो पाएगा। अब ऐसे में काफ़ी सारे स्टूडेंट का बार बार कमेंट आ रहा है कि इसका Last Date बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, और कुछ स्टूडेंट का ये भी कमेंट आ रहा है कि हमारा पेमेंट फंस गया है तो हम क्या करें। तो पूरी जानकारी आज के हम इस वीडियो में बताएंगे कि आप लोगों के लिए यहाँ पर फिर से मौका दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, आप लोगों का पेमेंट फंस गया है तो आपको क्या करना होगा। तो इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इसे Like Share जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि जो भी इस प्रकार की अपडेट होगी वो सबसे पहले आप तक पहुंचती रहेगी। साथ ही हमारे व्हाट्सअप चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा। हमारे व्हाट्सअप चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो दोस्तों अब चलिए हम बात कर लेते हैं कि इसके लिए जो ऑनलाइन अप्लाई करने का Last Date रखा गया है वो 20 अप्रैल 2024 तक रखा गया है। ऐसे में यहाँ पर फिर से आप लोगों को मौका मिलेगा ऑनलाइन अप्लाई करने का या नहीं मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर आप लोगों को बिल्कुल घबराना नहीं है, इसका 100% डेट बढ़ेगा। यानी कि अगर अभी तक आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पाए और किसी कारणवश आज भी आप ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पर आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। यहाँ पर आपको कम से कम एक सप्ताह का और मौका दिया जाएगा। एक सप्ताह तक इसके लिए और भी आवेदन होगा। इसका जो Last Date बढ़ाया जाएगा वो कम से कम 25 अप्रैल तक बढ़ाया जाएगा। 25 अप्रैल 2024 तक आप लोगों को इसके लिए ऑनलाइन आवेदन करने का मौका दिया जाएगा। 25 अप्रैल 2024 तक इसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए अभी तक कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, लेकिन इससे पहले जो शिक्षा विभाग के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था उसमें जो आप लोगों का ऑनलाइन आवेदन करने का डेट रखा गया था वो 11 अप्रैल 2024 से लेकर के 25 अप्रैल 2024 तक रखा गया था। लेकिन फिर से जब बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया उसमें यहाँ पर आप लोगों को जो ऑनलाइन अप्लाई करने का डेट दिया गया वो 11 अप्रैल 2024 से लेकर के 20 अप्रैल 2024 तक का डेट दिया गया था। तो ऐसे में यहाँ पर जो है आप लोगों का फिर से 5 दिन जो घटा दिया गया उसी 5 दिन को बढ़ा करके यहाँ पर जो आप लोगों को कम से कम बीस अप्रैल पच्चीस अप्रैल तक यहाँ पर आप लोगों को मौका मिलेगा। यानी कि 25 अप्रैल 2024 तक आप लोग इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए जब भी कोई आधिकारिक नोटिफिकेशन आएगी हम आपको वीडियो बना करके जानकारी दे देंगे। अभी तक इसके लिए कोई भी ऑफिशियल घोषणा नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ पर आप लोग निश्चिंत रहिए, इसका जो डेट है वो 100% बढ़ाया जाएगा। इसमें आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है।
अब चलिए हम बात कर लेते हैं कि जिन भी स्टूडेंट का यहाँ पर पेमेंट फंस गया उस स्टूडेंट को क्या करना चाहिए। तो देखिए, अगर आपका पेमेंट फंस गया है तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पर आपको दोबारा पेमेंट नहीं करना है। यहाँ पर आप लोगों को 24 से अड़तालीस घंटे का इंतजार करना है। 24 से अड़तालीस घंटा का इंतजार करने के बाद आप लोगों का जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आप लोग अपना रिसीविंग डाउनलोड कर सकते हैं। और जिन भी स्टूडेंट को लग रहा है कि हमारा पेमेंट फंस गया है और इसका Last Date नहीं बढ़ेगा तो हमारा एडमिशन नहीं हो पाएगा, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसका जो Last Date है वो हंड्रेड परसेंट बढ़ेगा, इसमें आपको घबराने की कोई भी जरूरत नहीं है। अब चलिए हम बात कर लेते हैं कि इसका जब Last Date बढ़ेगा तो सबसे पहले आपको किस प्रकार से जानकारी मिलेगी। तो उसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल या लैपटॉप में क्रोम ब्राउजर को ओपन करना है या फिर गूगल को ओपन करना है और सर्च बार में सर्च करना है Online Helps dot in. जैसे ही Online Helps dot in लिख करके सर्च करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन होगा, जहां पर आपको सबसे पहले Online Helps dot in का लिंक मिलेगा। इसी वाले लिंक पर आपको क्लिक कर लेना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से Online Helps dot in का वेबसाइट ओपन होगा। इस वेबसाइट का डायरेक्ट लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहां से भी आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। इस वेबसाइट पर आने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एलेवेंथ में नामांकन के लिए ऐसे करें ऑनलाइन आवेदन का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से एक न्यू पेज ओपन होगा। तो अब यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो Last Date बताया जा रहा है वो यहाँ पर 20 अप्रैल 2024 तक अभी दिखाया जा रहा है। जैसे ही आप लोगों का डेट बढ़ेगा यहाँ पर अपडेट कर दिया जाएगा। तो यहीं पर आकर के आप लोग सबसे पहले जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आप लोगों का जो Last Date है वो बढ़ा है या नहीं बढ़ा है, या फिर जैसे ही इसका डेट बढ़ेगा हम आपको वीडियो बना करके भी जानकारी दे देंगे। तो अभी तक इसके लिए कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है, लेकिन आज शाम तक इसके लिए कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके आपको जानकारी दे दिया जाएगा, या फिर कल सुबह तक भी इसके लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जा सकता है। तो अगर अभी तक आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई नहीं किए हैं तो आज भर का मौका दिया गया है, तो आज भी इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। या अगर आप किसी कारणवश आज ऑनलाइन अप्लाई नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पर जो आप लोगों को फिर से एक सप्ताह का डेट दिया जाएगा, जिसके बीच जो आप लोग इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के हम इस वीडियो में Bihar board eleventh admission 2024 के लिए डेट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा जिसके लेकर के संपूर्ण जानकारी बता दिए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक कीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।